Hello Doston, भारतीय सिनेमा प्रेमियों की यह शिकायत रहती है कि बॉलीवुड में उच्च स्तर की सिनेमा की हमेशा से कमी रही है। लोग मानते हैं कि यहाँ सिनेमा से ज़्यादा मनोरंजन पर ध्यान दिया जाता है। एक हद तक ये बात सही भी लगती है और गलत भी। गलत इसलिए क्योंकि यहाँ ऐसी फिल्मों की कोई कमी नहीं है जो कला के दृष्टिकोण से अच्छी हो। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बॉलीवुड के छः ऐसे अंडररेटेड फिल्मों के बारे में बताने वाला हूँ जिन्हें देखने के बाद आपको एहसास होगा कि बॉलीवुड में भी ऐसे नायाब फिल्में बन सकती है। तो चलिए शुरू करते हैं। Number one, ship of Theseus. यह फिल्म आधारित है एक ऐसे फलसफे पर जिसमें यह सवाल पूछा गया है कि अगर एक शिप के सारे पुर्जे बदल दिए जाए तो उसकी पहचान बदल जाएगी या वही रहेगी। फिल्म में इसी फलसफे को इंसानी जीवन के साथ जोड़ा गया है। I am D B पर आठ पॉइंट एक की रेटिंग प्राप्त इस मूवी को आप youtube पर देख सकते हो। Number two, A Death in the Gunj. जिस तरह से यह फिल्म शूट की गई है और जिस तरह से फिल्म में काम कर रहे अभिनेताओं ने अभिनय किया है, उस हिसाब से इसे फिल्म नहीं बल्कि कुछ लोगों की चलती फिरती जिंदगी माना जाना चाहिए। फिल्म एक परिवार की कहानी कहती है जो अपने दोस्तों के साथ छुट्टियां मनाने अपने होम टाउन मैकलुइसगंज जाते हैं। इसी परिवार के साथ है एक तेईस साल का नौजवान सुटू। सुटू इस परिवार के लिए एक खिलौना जैसा है। पूरी कहानी फ्लैशबैक में है जो शुरू भी एक हत्या से होती है और ख़त्म भी एक हत्या पर। बीच में है तो सिर्फ पारिवारिक रिश्तों का काला सच और मरती हुई संवेदनाएं। I am D B पर सेवन पॉइंट फाइव की रेटिंग प्राप्त इस फिल्म को आप अमेजॉन प्राइम पर देख सकते हैं। नंबर थ्री, सोनी। इस फिल्म की कहानी दो पुलिस कर्मचारियों की है। एक है सोनी जो पुलिस मुलाजिम है और दूसरी कल्पना जो एक I P S officer है। फिल्म मुख्य रूप से यही दिखाती है कि किस तरह से देश की राजधानी में महिलाएं असुरक्षित है, खासकर रात के समय में। अपने आसपास की घटनाओं और अपने जीवन में चल रहे उतार चढ़ाव को देखकर सोनी के अंदर गुस्सा भरा पड़ा है, जिसका नमूना फिल्म में बार बार देखने को मिलता है। इस फिल्म को आप नेटफ्लिक्स पर देख सकते हैं। Number four, the cinematravellers. यह कहानी है चलते फिरते सिनेमा घरों की और सिनेमा के जादू की। एक समय ऐसा था जब सिनेमा हॉल एक जगह से दूसरी जगह यात्रा करते थे। ये कुछ इस तरह से होता था कि लॉरी पर टेंट, सिनेमा रील और प्रोजेक्टर लेकर गांव-गांव घूमा करते थे और लोगों को सिनेमा का लुत्फ उठाने का मौका देते थे। शार्ली अब्राहम और अमित माधेशिया द्वारा निर्देशित यह डॉक्यूमेंट्री फिल्म कितनी शानदार है, इसका अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि इसे कौन फिल्म फेस्टिवल में स्टैंडिंग ओवेशन मिला था। इस डॉक्यूमेंट्री को आप youtube पर देख सकते हैं। Number five, lunch box. Irfan Khan दुनिया को अलविदा कह गए, लेकिन अपने पीछे वो छोड़ गए अपनी अदाकारी का जादू, जिसका असर हर सिनेमा प्रेमी पर हमेशा रहेगा। उनके इस जादू से भला कौन परिचित नहीं होगा। रितेश बत्रा की lunchbox में irfankhan का शायद सबसे बेहतरीन अभिनय देखने को मिला। इस शानदार फिल्म को आप नेटफ्लिक्स पर देख सकते हैं। नंबर सिक्स, masaan. ऐसा कौन सिनेमा प्रेमी होगा जिस पर masaan का जादू नहीं चला। masaan जैसी ही कुछ फिल्मों के कारण मन में इस बात का संतोष रहता है कि बॉलीवुड में भी कुछ ऐसी फिल्में हैं जिन्हें देखकर हमें बॉलीवुड पर गर्व महसूस होता है।
फिल्म की कहानी बेहतरीन है, निर्देशन बेहतरीन है, लेकिन जो चीज़ सबसे बेहतरीन है वो इस फिल्म के अभिनेताओं का ज़बरदस्त अभिनय। vikkykaushal, ऋचा चड्ढा, पंकज त्रिपाठी, संजय मिश्रा तथा अन्य सह कलाकारों ने अपने अभिनय से इस फिल्म का स्तर बहुत ऊंचा कर दिया है। इस शानदार फिल्म को आप नेटफ्लिक्स पर देख सकते हैं। तो दोस्तों ये थे बॉलीवुड के वो छह अंडररेटेड मूवी। तो दोस्तों क्या आप लोगों ने ये सभी मूवी देखी है या नहीं, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ऐसे ही अमेजिंग वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।